क्या है हमारी थिंकिंग, कैसी है हमारी थिंकिंग, कैसे हम किसी चीज़ को देखते या सोचते हैं, क्या है हमारा माइंडसेट, आज मैं इसी के बारे में बात करूंगी। Hi, my name is Preeti and welcome to my channel Jazba. तो चलिए स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं। दुनिया में किसी भी चीज़ को सोचने के दो तरीके से सोचने वाले लोग होते हैं। पहले तरीके को कहते हैं सोल्जर माइंडसेट और दूसरे तरीके को कहते हैं स्काउट माइंडसेट। पहले बात करते हैं सोल्जर माइंडसेट की। सोल्जर माइंडसेट वो है जिसमें कि आप अपने किसी पुराने बिलीव्स या पुराने किसी थॉट से इन्फ्लुएंस हो करके जो भी सिचुएशन आती है उसमें आप गलत डिसीज़न ले लेते हैं। ऐसे लोग जो होते हैं वो अपनी थिंकिंग, अपनी एडवाइस को दूसरों के ऊपर थोपने की कोशिश करते हैं। ये अपने आप को प्रोटेक्ट करते हैं, ये अपने ईगो को सेटिस्फाई करने के लिए काम करते हैं। ये हर हाल पे अपने आप को ही सही मानते हैं, ये चेंजेस को बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं। दूसरा है स्काउट माइंडसेट। स्काउट माइंडसेट के लोग जो होते हैं ये पुराने बिलीफ्स या पुराने थॉट्स को भूल करके जो भी सिचुएशन उनके सामने आती है उसमें वो बात की तह तक जाते हैं। वो किसी भी चीज़ पर ऐसे ही यकीन नहीं कर पाते हैं। वो ये सोचते हैं कि इस बात पर मुझे बिलीव करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। पुराने बिलीफ्स या थॉट्स के अकॉर्डिंग उस चीज़ को जज नहीं करते हैं। स्काउट माइंडसेट का मतलब है कि आप अपने और दुनिया के बारे में परसेप्शन को जितना हो सके ऑनेस्ट रखें। अपने बिलीफ्स के लिए ऐसे लोगों के मन में कोई भी डर नहीं होता है। स्काउट माइंडसेट वाले जो लोग होते हैं, ऐसे लोगों को जब अपनी गलती रियलाइज़ होती है या जब उन्हें ये पता चलता है कि वो गलत थे तो वो उस चीज़ को सही करते हैं, वो अपने आप को इम्प्रूव करते हैं, वो अपनी गलती को एक्सेप्ट करते हैं। जब हम सच को जान लेते हैं तो ऐसी दूसरी बहुत सी बातें हमें आसानी से समझ में आ जाती हैं। वैसे हम सब जो हैं ये स्काउट और सोल्जर के मिक्सचर होते हैं। कोई भी ना तो पूरी तरीके से स्काउट होता है और ना ही कोई पूरी तरीके से सोल्जर होता है। बट कई लोग ऐसे होते हैं जो दूसरों के कंपेयर में काफ़ी बेटर स्काउट होते हैं, जो चीज़ों को अच्छे से समझने, जानने और एक्सेप्ट करने की कोशिश करते हैं और अपनी गलतियों पर भी ध्यान देते हैं। जैसे कि लोग अपने पर्सनल और अपने प्रोफेशनल लाइफ में अलग अलग तरीके से बिहेव करते हैं। उनकी थिंकिंग और उनका बिहेवियर दोनों ही अपने पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में अलग अलग तरीके से होती है। जब वो अपने प्रोफेशनल लाइफ में होता है तो उससे कोई मिस्टेक होती है तो वो उस मिस्टेक को सुधारता है, वो उस चीज़ को दोबारा ना हो इस चीज़ का ध्यान रखता है, वो अपनी गलतियों को एक्सेप्ट करता है। बट वही पर्सन अपने पर्सनल लाइफ में अपनी मिस्टेक्स को नहीं सुधारता, वो अपनी गलती को नहीं एक्सेप्ट करता, अपनी चीज़ों को वो दूसरों के ऊपर थोपने की कोशिश करता है। बात पर्सनल लाइफ की आती है तो लोग अपनी गलती को नहीं मानते हैं, वो बहुत ही जल्दी जजमेंटल हो जाते हैं। सारे रिलेशनशिप में हमारी माइंडसेट की वजह से ही सारी गलतियां देखी जाती हैं, इसी वजह से हमारे रिलेशन जो है वो ख़राब होते हैं। जैसे कि कोई कुछ करता है या कोई कुछ कहता है तो उसका मतलब हम गलत निकाल लेते हैं, उसे हम बहुत जल्दी जज करने लगते हैं, हर जगह उसकी हम गलती निकालने लगते हैं या फिर हम गलत सोच रखने लगते हैं। मान लीजिए जैसे कोई सीरियस दिखता है या फिर कोई ऐसा है, किसी का नेचर ऐसा है कि वो दिखने में थोड़ा सा सीरियस लगता है, या फिर वो थोड़ा सा रिजर्व रहता है, या फिर इंट्रोवर्ट है, तो ऐसे में इसका मतलब ये नहीं है कि वो रूड है। स्काउट माइंडसेट वाले लोग जो होते हैं वो उसको उसकी नज़रिए से देखने और समझने की कोशिश करते हैं। वो इतनी जल्दी किसी के लिए जजमेंटल नहीं हो जाते हैं। वो जानते हैं कि हर कोई अलग है, हर किसी का नेचर अपने में अलग होता है, कोई भी परफेक्ट नहीं है और ना ही कोई हमेशा परफेक्ट तरीके से ही सोच सकता है। बट हाँ, ये जो स्काउट माइंडसेट वाले लोग होते हैं ये दूसरों के कंपेयर में ज़्यादा अच्छी थिंकिंग रखते हैं। कोई भी डिसीज़न को लेने में कोई भी जल्दबाजी नहीं करते हैं। हमारा माइंडसेट जो है ये ही हमारे डिसीज़न को बनाता और बिगाड़ता है। हमारी लाइफ बहुत से जजमेंट से मिल करके बनती है। जितना हम रियलिटी को एक्सेप्ट करेंगे और फेक परसेप्शन को नहीं बनाएंगे, उतना ही इजी होगा किसी भी डिसीज़न को लेने में। इससे फिर हमेशा ही हम स्ट्रेस फ्री रहेंगे। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। मिलती हूँ अगले वीडियो में। Take care, bye bye.